हेलो बच्चों, आज मैं आप लोगों को कम्युनिटी पोस्ट में जो सवाल पूछा था कि tan square x, sine square x और कॉस स्क्वायर एक्स का, ये तीनों जो सवाल है ना, परीक्षा में एक क्वेश्चन हर साल आता ही आता है, कोई एक सवाल आपको पूछा ही जाता है। तो ये सवाल जो है अक्सर स्टूडेंट को हम देखे थे कि इसमें जो पोल जो है गलत किए हुए था और परसेंटेज गलत वाला का ज़्यादा था, इसीलिए हम आपको इस तीनों को शॉर्ट वीडियो में आप लोगों का आंसर सही बताने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो आपका पहला था टेन स्क्वायर एक्स का Differentiation करना, तो ज़्यादा लोग को देखे थे कि ऑप्शन नंबर सी मारे हुए था, यानी टू सेक स्क्वायर एक्स, जो गलत है। इसका सही आंसर क्या होगा हम आपको बताएंगे। साइन स्क्वायर एक्स का बहुत सारे लोगों से हमने पूछा था तो उसमें देखे थे कि ऑप्शन जो था वो ज़्यादातर लोगों को था टू साइन एक्स, यानी ऑप्शन नंबर ए था, जो भी गलत है, ठीक है। और लास्ट जो आप लोगों का तीन नंबर क्वेश्चन था यानी कॉस स्क्वायर एक्स, इसका भी Differentiation करके सब ज़्यादातर लोगों ने ऑप्शन मारा था साइन टू एक्स, यानी ऑप्शन नंबर सी। तो यह भी आप लोगों का आंसर गलत ही है। हम आपको तीनों का आंसर आप लोगों को सही सही बताते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आप सवाल नंबर एक को गौर से देखेंगे कि टेन स्क्वायर एक्स को हम क्या करेंगे। पहले तो आपको एक फॉर्मूला याद होना चाहिए, function to the power n, और function to the power n का क्या होता है, n function to the power n minus one, और फिर आपको इस फंक्शन का Differentiation. बस आपको यही फॉर्मूला तीनों सवाल में। देखिए टेन स्क्वायर एक्स को हम क्या लिख सकते हैं, पहले टेन एक्स का स्क्वायर लिख सकते हैं। अब आप ये गौर से देख लीजिए, ये पावर एन है तो ये वाला फॉर्मूला पर आ गया, तो पहले एन को बाहर कर लेंगे, तो एन को बाहर मतलब दो को बाहर, और फंक्शन ही लिखेंगे तो फंक्शन आपका टेन एक्स है, पावर एन में से एक घटाएंगे तो दो में से एक घटा, और गुना में आपको फिर से इस फंक्शन का Differentiation करना होगा इस फंक्शन का, तो इसीलिए डी बटा डी एक्स टेन एक्स, ये बेचारा two tan x tan x रह जाएगा, दो में से एक घटेगा तो इतना ही रहेगा। और टेन एक्स का Differentiation आप लोग याद कीजिए क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स, यानी कि आपका जो सही आंसर आना चाहिए था two tan x into sec square x, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर डी जो है वह सही था। बहुत सारे लोगों ने ऑप्शन नंबर सी टिक किया था, ठीक है। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। एक और दूसरा सवाल जो आप लोग का था साइन स्क्वायर एक्स, इसको भी उसी तरह से कर लेंगे, साइन एक्स का स्क्वायर और पावर को बाहर करेंगे और फंक्शन लिखेंगे, पावर में से एक घटाएंगे और फिर आपको इसी फंक्शन का Differentiation गुना में करना होगा। तो ये टू साइन एक्स रहेगा, दो में से एक घटेगा तो इतना ही रह जाएगा, और साइन का Differentiation आप याद कीजिए कॉस एक्स होता है। अब आपको करना क्या था, इसका सही ऑप्शन के लिए आपको एक फार्मूला यूज करना था साइन टू थीटा। तो इसका फार्मूला होता है two sine theta into cos theta, तो इसीलिए लिखे two sine theta into cos theta, ये आपको दिखाई दे रहा है। इस पूरे पार्ट के चलते हम लिखेंगे साइन टू एक्स, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर दूसरा नंबर सवाल में आपका ऑप्शन नंबर सी जो है वह सही था, और बहुत सारे लोगों ने ऑप्शन नंबर ए दिया था, ठीक है।
तो उम्मीद है आप लोगों को दूसरा सवाल भी समझ में आ गया होगा। एक लास्ट सवाल था, इसका भी आंसर बहुत सारे लोगों ने गलत दिया था, इसलिए हम आपको इसको शॉर्ट वीडियो में बता रहे हैं। देखिए ये तीसरा सवाल था कॉस स्क्वायर एक्स, तो कॉस स्क्वायर एक्स को भी आप उसी तरह से करेंगे क्या कि कॉस एक्स का स्क्वायर, और उसी तरह से पावर को बाहर करेंगे, पावर में से एक घटाएंगे और फिर इस फंक्शन का Differentiation. तो बताइए टू तो रहेगा, कॉस रहेगा जस के तस, कॉस का Differentiation क्या होता है तो माइनस साइन होता है, इसलिए इसका लिखेंगे माइनस टू, साइन को पहले कॉस को बाद में। तो फिर आप गौर से देखिए टू साइन इंटू कॉस आया, ये वाला फॉर्मूला है क्या साइन टू थीटा का, two sine theta into cos theta. तो इसके चलते हम क्या लिखेंगे, इसके चलते, इस पूरे पार्ट के चलते क्या लिखेंगे साइन टू एक्स, लेकिन माइनस तो है ना, तो इसका आंसर जो आना चाहिए था माइनस साइन टू एक्स आना चाहिए था। यानी कि आपका तीसरा नंबर सवाल का सवाल ऑप्शन नंबर डी जो था सही आंसर था। उम्मीद है आप लोग को तीनों प्रश्न समझ में आ गया होगा और आप लोग अब गलती नहीं कीजिएगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.